हेलो दोस्तों, मैं आशीष सिंह MMC द इंजीनियर्स में आपका स्वागत करता हूं। आज भूगोल विषय में मैं मृदा संसाधन के विषय में बातचीत करूंगा, जिसमें इस टॉपिक से आप देखेंगे कि एक एक प्रश्न जो आपके एग्जाम्स में आते हैं उनको हमें समझने का प्रयास करना है। तो सबसे पहले उसका विश्लेषण करेंगे और इसको देखेंगे कि किस प्रकार से इसमें क्वेश्चन आते हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बातचीत तो यह है, मृदा संसाधन लिखा हुआ है। मृदा संसाधन, सॉइल रिसोर्स, इसको अगर हम लोग दो भागों में बांटने का प्रयास करें तो पहले भाग में आप सभी लोग जानते हैं कि मृदा की परिभाषा यानी डेफिनेशन ऑफ द सॉइल, इसी प्रकार से मृदा जनन जिसे कहते हैं, मृदा का निर्माण, मृदा का वर्गीकरण और इसके बाद आप देखेंगे मृदा परिच्छेदिका। दूसरे सेगमेंट में आप देखने का प्रयास करेंगे जितना भी कृषि कार्य होता है, चाहे फसलों के रूप में खरीफ की फसलें, रबी की फसलें, जायद की फसलें हों, या फिर कृषि क्रांतियों से भी ढेर सारे क्वेश्चन आते हैं। फार्मिंग सेक्टर में समान रूप से आप देखेंगे जैसे विटीकल्चर हो गया, सेरीकल्चर हो गया, पेशीकल्चर हो गया, ये सब आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो आइए हम सबसे पहले इसकी परिभाषा के विषय में बातचीत करते हैं, डेफिनेशन के विषय में बातचीत करते हैं। परिभाषा सॉइल, अगर हम लोग कहें कि ये मृदा क्या है तो हम अपनी पृथ्वी की सबसे ऊपरी पपड़ी को मृदा के रूप में कह सकते हैं। The upper most layer of the crust that is called soil. मिट्टी के विषय में अगर हम लोग बातचीत करें तो भारतीय धर्म ग्रंथों में मृदा को मृत्तिका कहा गया है। दूसरा, लैटिन भाषा में अगर हम लोग बातचीत करें तो इसे सोलम कहा गया है। और तीसरे नंबर पर ग्रीक भाषा में इसे कहें तो इसको पेडो कहा गया। कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि मृदा को लैटिन भाषा में क्या कहा जाता है तो सोलम कहा जाता है, और ग्रीक भाषा में क्या कहा जाता है तो पेडो कहा जाता है। इसी प्रकार मृदा के क्रमबद्ध अध्ययन को, the systematic way of study, उसी को हम क्या कहते हैं, पेडोलॉजी कहते हैं, मृदा विज्ञान कहते हैं। मृदा के क्रमबद्ध अध्ययन को पेडोलॉजी के नाम से जानते हैं या फिर मृदा विज्ञान कहते हैं। ये रही इसकी परिभाषा। दूसरे नंबर पर अगर हम लोग बातचीत करें तो मृदा की विशेषता क्या होती है। मृदा की विशेषताओं के विषय में हम लोग बातचीत करें तो सबसे पहले आप सभी लोग जानते हैं कि मृदा के बनने में लंबा वक्त लगता है, मृदा के बनने में लंबा वक्त लगता है, इस कारण यदि ये प्रदूषित हो गई तो दोबारा उसको हम प्राप्त उसी स्वरूप में नहीं कर सकते हैं। इसीलिए मृदा को हम अनवकरणीय संसाधन भी मानते हैं। एग्जाम में आता है कि मृदा किस प्रकार का संसाधन है, तो अनवकरणीय संसाधन है। दूसरी बात यह है कि मृदा में जीवन नहीं होता, लेकिन यह जीवधारियों के उद्भव और विकास में सहायक होती है, इसीलिए मृदा को लाइफ सिस्टम भी कहा जाता है, जीवित तंत्र भी कहा जाता है। तीसरे नंबर पर अगर हम लोग बातचीत करें मृदा संसाधनों खनिजों के भंडारण के लिए, इसी प्रकार बर्तन निर्माण के लिए तथा अन्य कार्यों के लिए इसका समान रूप से प्रयोग होता रहता है। तो ये इसकी महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं, जिसमें समान रूप से सबसे बड़ी विशेषता यह है कि मृदा को अनवकरणीय स्रोत कहें या अनवकरणीय संसाधन कहें। तीसरे नंबर पर आइए हम लोग बातचीत करते हैं मृदा जनन के विषय में। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, मृदा जनन। मृदा जनन लिखा हुआ है, जिसे हम लोग पेडोजेनेसिस भी कहते हैं। पेडोजेनेसिस, ध्यान दीजिए, पेडो ये मैंने अभी अभी आपको बताया कि ये ग्रीक भाषा का शब्द है, यूनानी भाषा का शब्द है। ग्रीक ये कहिए या यूनानी कहिए, ये ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसमें पेडो का अर्थ होता है सॉइल, पेडो का अर्थ होता है सॉइल, और जेनेसिस का मतलब होता है, अर्थ होता है बर्थ। इसका मतलब यहां से क्लियर है कि मृदा के जन्म को ही, मृदा के जन्म को ही मृदा जनन कहते हैं, या फिर birth of soil that is called pedogenesis. यदि इसका हम आकलन करें तो आप सभी लोग यहां पर देखेंगे कि अगर कोई चट्टान है, रॉक है, और ये चट्टान भी प्रभावित होगी जलवायु से, तापमान से, इसमें भी अपक्षय और अपरदन की जब क्रिया होगी तो ये ब्रेक होगी तो स्टोन में कन्वर्ट होगा। Stone is also converted pebble. Pebble उन चिकने पत्थरों का समूह कहा जाता है जो नदियों की धाराओं के साथ आगे बढ़ते हैं और घर्षित होकर बहुत ही चिकने और विशेष आकार के हो जाते हैं, इसीलिए इन्हें पेबल कहते हैं। इसके बाद पेबल जो है और भी आगे सूक्ष्म स्वरूप में कन्वर्ट होगा, जिसे हम सैंड कहेंगे। सैंड फिर चीका में कन्वर्ट होगा, चीका के बाद सिल्ट में कन्वर्ट होगा।
इसका मतलब यह है कि मृदा निर्माण की जो प्रक्रिया है, देखिए कितनी लंबी है। पहले स्टोन होता है, स्टोन से बोल्डर होता है, पेबल होता है, सैंड होता है, चीका होता है, सिल्ट होता है। सिल्ट किसे कहेंगे? सिल्ट किसे कहेंगे? तो सिल्ट हमारे जो महानगर हैं, उन महानगरों में समान रूप से जो बड़े-बड़े नाले होते हैं, आप कह सकते हैं, कभी सुने होंगे कि उसमें सिल्ट जमा हो गया है, इसलिए जो पानी का बहाव है वो रुक गया। इसका मतलब सिल्ट किसे कहेंगे? तो सिल्ट जैव और अजैव का एक मिश्रण होता है। बायोटिक और अबायोटिक का एक क्या होता है? कंपोनेंट होता है। बायोटिक क्या होता है, यानी जैव किसे कहते हैं? ऐसे जीवधारी जो मृत होने के पश्चात अपघटकों के द्वारा सूक्ष्म अणुओं में तब्दील हो गए हों। जैसे मान लीजिए कि कोई जंतु है, उसकी डेथ हो जाती है तो उसके शरीर में भी प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, वसा होता है, जिसे डिकम्पोजर डिकम्पोज करके, प्यूट्राइड करके, सड़ा गला के मिट्टी में मिलाने का काम करते हैं। तो जो ये कार्बनिक पदार्थ प्राप्त होता है, ऑर्गेनिक मैटर होता है, उसी को हम ह्यूमस कहते हैं। याद रखिएगा, कार्बनिक पदार्थों को हम ह्यूमस कहते हैं। दूसरी बात, जो जो डिकम्पोजर होते हैं, चूंकि मृदा की सफाई के लिए उनको प्रकृति ने तैयार तैनात किया है, इसलिए इन डिकम्पोजर्स को मृदा का सफाई कर्मचारी या फिर स्केवेंजर ऑफ सॉइल भी कहते हैं। खास तौर पे आपने केचुआ को देखा होगा, केचुआ मृदा को रिन्यूअल करता है, इसीलिए अरस्तु महोदय ने केचुआ को small intestine of the soil व फ्रेंड ऑफ फार्मर भी कहा है। आपने सुना होगा। केचुआ के वर्धन के लिए, केचुआ के प्रजनन के लिए जो कल्चर अपनाया जाता है उसे हम वर्मी कल्चर के नाम से जानते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है कि किसान का मित्र किसे कहते हैं, तो केचुआ को कहते हैं, केचुआ को कहते हैं। इसी प्रकार से मृदा का मेहतर किसे कहा जाता है, मृदा का मेहतर कहिए या सफाई कर्मचारी कहिए तो डिकम्पोजर को कहा जाता है। और वर्मी कल्चर का संबंध किससे है, तो आप देखेंगे केचुआ उत्पादन से है। I hope कि आप सभी लोग बहुत ही बेहतर तरीके से चीजों को समझ रहे होंगे। और मैं चाहूंगा कि अगर किसी भी प्रकार की इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप जरूर कमेंट करके बताइएगा, और अगर सब कुछ सही है तो भी आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर रखिएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग दूसरे नंबर पर यहां पे चर्चा करते हैं, जो है जिसे हम अजैव कहते हैं। अजैव का मतलब होता है कि इसमें कभी जीवन रहा ही नहीं। जैसे वायु हो गया, जैसे जल हो गया, जैसे खनिज हो गए, ये सब के सभी इसमें तो मिले होते हैं, इसलिए इन्हें हम अजैव संसाधन या अजैव घटक कहेंगे। इसका मतलब यह है कि यहां से हम आसानी से मिट्टी की परिभाषा भी निकाल सकते हैं कि चट्टानों का सूक्ष्मतम स्वरूप जिसमें जैविक तथा अजैविक गुणधर्म विद्यमान हो, उसी को हम मृदा कहते हैं। और यह मृदा हमारे लिए उपयोगी होती है, हमारे भोजन के निर्माण में, हमारे फसलों के उत्पादन में, घर के निर्माण में, बर्तन के निर्माण में उपयोगी होती है, इसीलिए इसे संसाधन कहते हैं। जैसे किसी राष्ट्र की वास्तविक संपत्ति उसके नागरिक होते हैं, क्योंकि वो नागरिक इंपॉर्टेंट होते हैं, इसी प्रकार से आप सभी लोग जानते हैं कि जो मृदा होती है ये एक एसेट है और इस एसेट को हमें कभी भी पोल्यूटेंट या प्रदूषित नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर इतना लंबा वक्त लगता है इसके निर्माण में तो सोचिए, तो सोचिए जरा, क्या इसको पुनः हम शोधित कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। इसलिए हमें बचना चाहिए ऐसे खरपतवार नाशी को छिड़कने के लिए, हमें बचना चाहिए कीटनाशक का प्रयोग करने से, हमें बचना चाहिए उर्वरकों का प्रयोग करने से, क्योंकि ये धीरे-धीरे मृदा की गुणवत्ता को, मृदा की फर्टिलिटी को समाप्त कर रहे हैं। क्लियर है दोस्तों? तो आइए अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे इसका जो महत्वपूर्ण भाग है वो है आपका मृदा परिच्छेदिका। मृदा परिच्छेदिका, सॉइल प्रोफाइल जिसे कहेंगे, सॉइल प्रोफाइल। यहां पर आपको ध्यान देना है, हम लोग सब लोग पढ़ते हैं, ऐसा नहीं है कि मृदा से परिचित नहीं होंगे, क्योंकि we are the soil of sun, हम सब माटी के पूत हैं। हमारे घर में खेती किसानी है, हमें खूब पता रहता है कि मिट्टी किसे कहते हैं। जब मिट्टी को हम लोग नजदीक से समझते हैं तो हमें यह समझ में आता है कि जिस प्रकार हमारे शरीर में, जिस प्रकार हमारे शरीर में कई लेयर्स पाई जाती हैं, एक सबसे ऊपरी लेयर होती है जिसे मेम्ब्रेन कहते हैं, इसके बाद आप देखेंगे दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, चौथी लेयर, कई लेयर होती है। लेकिन ये जो मेम्ब्रेन होती है ये एक तरह से शरीर का बॉडीगार्ड होता है, क्योंकि इसमें पानी पड़े या फिर कुछ भी पड़े, काफी हद तक ये हमारे शरीर के अंदर इंफेक्शन नहीं होने देती। इसी प्रकार मिट्टी भी है, मिट्टी में भी कई परतें होती हैं। यदि इस परतों के विषय में हम जानने का प्रयास करें, मृदा का विभिन्न उपपरतों में पाया जाना ही मृदा परिच्छेदिका या सॉइल प्रोफाइल कहते हैं। मृदा का विभिन्न उपपरतों में पाया जाना ही मृदा परिच्छेदिका या सॉइल प्रोफाइल कहा जाता है।
जिन्हें हम सामान्य रूप से चार भागों में इंडिकेट करते हैं। जैसे ये पहली लेयर हो गई, दूसरी लेयर ये हो गई, तीसरी लेयर ये हो गई। आखिर इस सॉइल प्रोफ़ाइल की लेयरों को हम नाम क्या देते हैं? तो आप याद रखिएगा, पहले नंबर पर आप देखेंगे हॉरिजन ए कहेंगे, हॉरिजन ए कहेंगे, इसी प्रकार दूसरा है हॉरिजन बी कहेंगे, हॉरिजन बी कहेंगे, तीसरा है हॉरिजन सी कहेंगे, सी, और चौथा क्या हो गया, हॉरिजन डी कहेंगे। ठीक है, ये फोर लेयर हैं। अगर इस लेयर की गुणवत्ता के विषय में देखा जाए तो सोचिए ये लेयर जो हमारी होती है वो पृथ्वी की सबसे ऊपरी लेयर होती है, यानी मृदा हमारी पृथ्वी के सबसे ऊपर तो है ही है, लेकिन उसमें भी आप देखेंगे, उसमें भी आप देखेंगे कि मृदा की जो सबसे ऊपरी सबसे उपजाऊ परत होती है उसी को हम टॉप सॉइल कहते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, हॉरिजन ए कहते हैं। इसको हम टॉप सॉइल भी कह सकते हैं, टॉप सॉइल। अब आप इसमें देखेंगे कि जैसे कोई पेड़ है, कोई फ्लोरा है, पेड़ को हम क्या कहते हैं, फ्लोरा कहते हैं। कोई भी पेड़ हो, छोटा सा छोटा पेड़ हो, वनस्पति हो या फिर बड़ा पेड़ हो, उसके समूह को हम क्या कहते हैं, फ्लोरा कहते हैं। यहां तक शैवाल जो होता है जिसे एल्गी कहते हैं, वो भी एक प्रकार का पौधा ही है जिसे हम काई के रूप में देखते हैं। अब आप ही सोचिए कि ये जो वृक्ष है, ये जो वनस्पति है, इसको ज्यादा से ज्यादा जो चीजें मिल रही हैं वो कहां से मिल रही है, टॉप सॉइल से मिल रही है। क्यों? क्योंकि इसमें ह्यूमस है। ह्यूमस क्यों है? क्योंकि जीवधारी सड़ गलकर इसी में हुए, इसी में कार्बनिक पदार्थों के रूप में उपलब्ध हैं, इसीलिए ये लेयर सबसे ज्यादा फर्टाइल है। एग्जाम में पूछा जाता है कि मृदा की सबसे उपजाऊ परत लेयर किसे कहते हैं, तो आप देखेंगे टॉप सॉइल को कहते हैं या फिर हॉरिजन ए को कहते हैं। उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बेहतर से बेहतर यह समझ में आ रहा होगा। दूसरा आप देखेंगे मृदा के बीच में इस प्रकार मृदा होती है और इसके बीच में यहां पर इस प्रकार से कंकड़ पाए जाते हैं, इस प्रकार से कंकड़ भी पाए जाते हैं। आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा, यानी मृदा भी है और अनियमित आकार के कंकड़ भी पाए जाते हैं। इन अनियमित आकार के कंकड़ों को हम अगर देखें तो ये सोडियम सिलिकेट की ग्रंथियां होती हैं। ये सोडियम सिलिकेट की ग्रंथियां होती हैं जो समान रूप से मृदा में धीरे-धीरे तब्दील हो रही होती है। तीसरा आप देखेंगे, तीसरा आप देखेंगे तो यहां पर जो परतें पाई जाती हैं इस प्रकार से टूटी फूटी होती है, लेकिन बड़े स्वभाव में होती हैं। तो याद रखिए इसे सब सॉइल कहते हैं, सब सॉइल कहेंगे। इसे क्या कहेंगे? इसे हम पेरेंट सॉइल कहेंगे, और इसे क्या कहेंगे? तो याद रखिएगा, ये वाला जो समान स्थिति है, इसमें इस प्रकार से चट्टानें पाई जाती हैं, ये इस प्रकार से। इसीलिए इस परत को बेड रॉक भी कहते हैं, बेड रॉक भी कहते हैं। अब यहां से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मृदा की सबसे ऊपरी, मृदा की सबसे उपजाऊ परत कौन सी होती है? तो इसमें आपको ऊपरी परत को बता देना है, टॉप सॉइल को बता देना है। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसमें ह्यूमस होता है। ह्यूमस क्या होता है? तो मृत जीवधारियों का सड़ा गला जो कार्बनिक पदार्थ होता है उसी को ह्यूमस कहते हैं। कौन सड़ाता गलाता? डीकंपोजर करते हैं। डीकंपोजरों को क्या कहा जाता? मृदा का मेहतर कहा जाता, सफाई कर्मचारी कहा जाता। तो I hope that कि आप सभी लोग इतनी चीजों के विषय में बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। आइए हम लोग आगे बातचीत करते हैं। मृदा का वर्गीकरण, मृदा का वर्गीकरण, यहां पर सभी लोग ध्यान दीजिए। देखिए, हम सब लोग जानते हैं कि ये जो मृदा होती है भारत जैसे देश में लगभग सभी प्रकार की पाई जाती है। लेकिन प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं, बहुत से दुनिया में देश हैं जिनका आकार इतना छोटा है, जो क्षेत्रफल में इतने छोटे हैं कि वहां पर एक ही प्रकार की मिट्टी, एक ही प्रकार की जलवायु और लगभग एक ही तरह के लोग पाए जाते हैं। लेकिन भारत में आप देखेंगे कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट होता है। भारत में अगर आपको बहुत श्वेत वर्ण के लोगों को देखना है तो लद्दाख में चले जाएं। भारत में एक पीले तरह पीले चमड़ी वाले लोगों को भी देखना है तो आप पूर्वी क्षेत्र में चले जाइए। काली चमड़ी वालों को देखना है तो आप साउथ में चले जाइए। आप सोचिए, भारत की जलवायु कॉन्टिनेंटल है। भारत में माइनस में भी टेम्परेचर है, भारत, भारत में 48 डिग्री तक भी पहुंचने वाला टेम्परेचर है। भारत में रेतीले मरुस्थल है, भारत में घने जंगल भी हैं। आपने देखा होगा पश्चिमी घाट, कर्नाटक, केरल और आंध्र प्रदेश का शेषाचलम जो पहाड़ी, आजकल शेषाचलम पहाड़ी के विषय में आप सभी लोग जानते होंगे, लाल चंदन के लिए फेमस है। उसके ऊपर एक फिल्म बनी, आप सभी लोग उसके विषय में भी जानते होंगे। तो भारत में रेतीले मरुस्थल हैं, वहीं दूसरी तरफ घने जंगल भी हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भारत जैसे देश में लगभग लगभग पूरे दुनिया की जितने प्रकार की मिट्टी होती होंगी वो सभी पाई जाती है। इसीलिए भारत को उपमहाद्वीपीय देश कहा जाता है, कॉन्टिनेंटल कंट्री कहा जाता है। तो आइए हम लोग पहले मृदा के वर्गीकरण के विषय में समझने का प्रयास करते हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि अमेरिका का जो कृषि डिपार्टमेंट है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, वो बहुत ही ज्यादा विकसित है।
क्यों विकसित है? उन्नीस में सोचिए हम क्लासिकल फ़ार्मिंग करते थे और वो उस समय साइंटिफिक फ़ार्मिंग को स्टार्ट कर दिया था। उसका उदाहरण भी मिलता है। नॉर्मन ई बोरलाग साहब का नाम सुने होंगे। नॉर्मन ई बोरलाग साहब ने अमेरिका और मैक्सिको में जाकर किस प्रकार से साइंटिफिक खेती को आगे बढ़ाया, उन्होंने हाइब्रिड जो फ़ार्मिंग है उसको किस प्रकार से उन्होंने आगे बढ़ाया। इसीलिए नॉर्मन बोरलाग साहब को विश्व हरित क्रांति का जनक भी कहा जाता है। उन्हीं के सहयोग से भारत में 1965 या यूँ कहिए 1960 के दशक में हमारे देश के महान कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन साहब जो थे, उन्हीं के सहयोग से भारत में भी हरित क्रांति की शुरुआत करते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर मृदा वर्गीकरण की बातचीत किया जाए तो अमेरिका इसमें ज़्यादा आगे है, इसलिए पहले उसकी बातचीत करनी पड़ेगी। तो याद रखिए उन्नीस सौ उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में USDA United State Department of Agriculture के चीफ रहे, यानी मुखिया रहे सी एफ़ मार्बुट। सी एफ़ मार्बुट साहब ने दुनिया भर की मिट्टी का सबसे पहले विश्लेषण किया। विश्लेषण किया, पहली बार विश्लेषण किया, इसलिए सॉइल क्लासिफिकेशन का इन्हें जनक कहा जाता है, यानी फादर ऑफ़ सॉइल क्लासिफिकेशन कहा जाता है। वहीं अगर मृदा विज्ञान का देखिए दो बातें हैं, क्लासिफिकेशन की बातचीत करें तो सी एफ़ मार्बुट साहब को कहेंगे और मृदा विज्ञान का जनक कहें, मृदा विज्ञान यानी पेडोलॉजी का जनक कहें तो आप देखेंगे बी डकाचेव साहब को कहेंगे। B Dakachev, B Dakachev the father of pedology and C F Marbut, C F Marbut the father of soil classification. ये दोनों बातों को आपको याद रखना है। ये अमेरिका से संबंधित है और व्लादिमीर डकाचेव ये रूस से संबंधित है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। इन्होंने कहा कि पूरे विश्व में तीन प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। पहला इन्होंने कहा जोनल सॉइल, दूसरा अजोनल सॉइल, तीसरा इंट्राजोनल सॉइल। एग्ज़ाम में क्वेश्चन बस इतना पूछेगा, फादर ऑफ़ सॉइल क्लासिफिकेशन किन्हें कहा जाता है, तो सी एफ़ मार्बुट साहब को कहा जाता है। ये आपको याद रखना। इसके बाद ध्यान दीजिए, हमारा भारतीय कृषि अनुसंधान जो परिषद है, भारतीय कृषि अनुसंधान अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर, इसके अकॉर्डिंग भारत में आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। भारत में आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। आइए इसको हम लोग डायग्राम के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। इसको हम लोग डायग्राम के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर भारत में ये आठ प्रकार की मिट्टी सामान्य रूप से कौन कौन सी। कुछ इस प्रकार से आप सभी लोग भी सीख लीजिएगा।
कि भारत का बढ़िया चित्र बनना स्टार्ट हो जाए और इसी में हम सब लोगों को ध्यान में रखना है कि आखिर वो मिट्टियां कौन-कौन सी हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम बातचीत करें तो हिमालय में जो मिट्टी पाई जाती होगी, आप सभी लोग जानते हैं, इस प्रकार की मिट्टी को ओरोग्राफिक सॉइल या माउंटेन सॉइल भी कहते हैं, पर्वतीय मृदा भी कहते हैं। ये चीज को आपको ध्यान में रखना है, इस बात को सभी लोग ध्यान दीजिएगा। ये सबसे ऊपर हिमालय क्षेत्र में जो मिट्टी पाई जाती है, इसी को हम क्या कहते हैं, पर्वतीय मृदा कहते हैं। यहां पर आप सभी लोग ध्यान दीजिए, ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र है, यहां पर जो मिट्टी पाई जाती है बच्चों, इसे मरुस्थली मृदा कहते हैं। ये कौन सी मृदा है? मरुस्थली मृदा है। ये हो गई ओरोग्राफिक सॉइल, ये हो गई डेजर्ट सॉइल। इसके बाद यहां पर आप सभी लोग ध्यान देने का प्रयास करिए, ये जो पूरी की पूरी मिट्टी है इसे हम क्या कहेंगे, ब्लैक सॉइल कहेंगे। यानी ये पूरा का पूरा जो है ब्लैक है, तो ब्लैक सॉइल रहने देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद यहां पर आप सभी लोग समझिए, ये पूरी की पूरी जो मिट्टी, इसे हम एलुवियल सॉइल कहेंगे, जलोढ़ मृदा कहेंगे। ये जलोढ़ मृदा हो गई, ठीक है। इसके बाद लाल मिट्टी, लाल मिट्टी यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, ये जो पूरा का पूरा भाग है ये लाल मिट्टी वाला भाग हो गया, रेड सॉइल, रेड सॉइल हो गया। इसी प्रकार से ये वाला जो हो गया, इसे क्या कहेंगे, इसे लैटराइट सॉइल कहेंगे। ये क्या है, लैटराइट सॉइल वाला रीजन है। इसी प्रकार यहां पर भी आप देखेंगे, असम हो गया, मेघालय, मणिपुर वगैरह में ये लैटराइट सॉइल यहां पर पाई जाती है। ये फिर कौन सी है, इधर वाली जो मिट्टी है ये कौन सी है, तो इस मिट्टी को डेल्टा सॉइल कहते हैं। अब आप देख सकते हैं, अगर हम पहले नंबर पे बातचीत करें तो सबसे पहले ये वाली हो गई पर्वतीय मृदा। जब पढ़ते हैं तो जलोढ़ से ही शुरुआत करते हैं, हालांकि ये जलोढ़ हो गई। इसी प्रकार ये कौन सी हो गई, मरुस्थली हो गई। मरुस्थली के बाद ये काली मृदा हो गई। और इसके बाद ध्यान दीजिएगा, ये जो मिट्टी है इसे लाल मृदा कहेंगे, रेड सॉइल। इसे क्या कहेंगे, इसे लैटराइट सॉइल कहेंगे। और इसे क्या कहेंगे, डेल्टा सॉइल कहेंगे, डेल्टा मृदा कहेंगे। तो पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया, पांचवा आपके सामने ये है, छठवां आपके सामने ये है, सातवां आपके सामने ये है। अब आप देखिए आठवीं प्रकार की, चूंकि मैंने आठ प्रकार की मिट्टी आपसे कहा है, तो जो आठवीं प्रकार की मिट्टी है उसको हम by nature, according the by nature of the soil we are classified, उसे हम सैलाइन सॉइल कहते हैं, यानी लवणीय मृदा कहते हैं। यदि यदि किसी मृदा में, यदि किसी मृदा में अम्लीय तथा क्षारीय गुणधर्म विद्यमान होते हैं तो उसी मृदा को हम सैलाइन सॉइल कहते हैं। यदि मृदा का पीएच मान सात से कम है तो इसका मतलब मृदा लवणीय होगी अर्थात अम्लीय होगी, और यदि मृदा का पीएच मान सात से अधिक है तो वो क्षारीय होगी। जैसे प्यारे बच्चों, हम लोग खाना खाते हैं, ज्यादा खा लेते हैं तो हमें एसिडिटी हो जाता है, और उस एसिडिटी को कम करने के लिए हम लोग एसी, इनो वगैरह पी लेते हैं। इसी प्रकार जलजीरा वगैरह ले लेते हैं, पुदीना, हरा पुदीना वगैरह जो है इस तरह का। इसी प्रकार से मृदा में उपस्थित एसिडिटी को कम करने के लिए, अम्लीयता को कम करने के लिए हम चूने का प्रयोग करते हैं। एग्जाम में आता है कि अम्लीयता को, मृदा से अम्लीयता को कम करने के लिए किस खनिज का या किस यौगिक का छिड़काव किया जाता है, उसका नाम है लाइम या फिर चूना। वहीं क्षारीयता को दूर करने के लिए हम जिस यौगिक का प्रयोग करते हैं उस यौगिक को कहते हैं जिप्सम। तो अम्लीयता दूर करने के लिए चूने का प्रयोग और क्षारीयता दूर करने के लिए जिप्सम का हम लोग प्रयोग करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को बहुत ही बेहतर तरीके से चीजें समझ में आई होंगी। यहां पर जो क्वेश्चन बनते हैं, आइए कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं कि कैसे क्वेश्चन बनते हैं, तो आप सभी लोग जानेंगे। पहली बात तो क्वेश्चन होगा कि मृदा के अध्ययन को क्या कहते हैं, मृदा अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो वहां पर चार ऑप्शन आपको एग्जाम में दिए होंगे, तो आप सभी लोग उसका जवाब दे सकेंगे कि पेडोलॉजी कहते हैं। यह पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। दूसरा क्वेश्चन यह है कि मृदा विज्ञान का जनक किन्हें कहा जाता है, मृदा विज्ञान का जनक किन्हें कहा जाता है, यानी पेडोलॉजी का जनक किन्हें कहा जाता है, तो बी डकाचेव साहब को आप सभी लोग बता सकते हो। तीसरे नंबर पर, तीसरा नंबर, मृदा किस प्रकार का संसाधन है? अनवकरणीय संसाधन है। अनवकरणीय संसाधन है, इस चीज को भी आप सभी लोग, मृदा किस प्रकार का सामान्य संसाधन माना जाता है, तो आप देखेंगे, आप देखेंगे कि इसको लाइव सिस्टम, याद रखिए लाइव सिस्टम या जीवित तंत्र के रूप में सामान्य रूप से माना जाता है। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। आगे, आगे क्वेश्चन है कि पेडोजेनेसिस किसे कहते हैं, पेडोजेनेसिस किसे कहते हैं, पेडोजेनेसिस किसे कहेंगे, तो मृदा के जन्म को या मृदा के निर्माण को ही हम पेडोजेनेसिस के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसके बाद सिक्स नंबर पर आप देखेंगे मृदा का मेहतर किन्हें कहा जाता है, मृदा का मेहतर किसे कहा जाता है, तो जो डीकंपोजर होते हैं, अपघटक होते हैं, उन्हें मृदा का मेहतर या मृदा का सफाई कर्मचारी, अंग्रेजी से कहें तो स्केवेंजर ऑफ सॉइल कहा जाता है। किसान का मित्र किसे कहते हैं, याद रखिएगा किसान का मित्र किसे कहते हैं? तो आप सभी लोग जवाब दे सकते हैं कि सर केचुआ को किसान का मित्र कहा जाता है। दूसरी बात यह है, आठवें नंबर पर आप देखेंगे, आठवें नंबर पर आप देखेंगे कि स्मॉल इंटेस्टाइन ऑफ सॉइल, मृदा की छोटी आंत किसने केचुआ को कहा है? तो इसका जवाब आप सभी लोग अरस्तु का नाम देंगे। और नौवें नंबर पर आप देखेंगे वर्मी कल्चर का संबंध किससे है? तो केचुआ पालन से संबंधित है वर्मी कल्चर। इसी प्रकार फादर ऑफ सॉइल क्लासिफिकेशन किन्हें कहा जाता है? तो आप सी एफ मारवुड साहब को बता सकते हैं। C F Marwood was the father of soil classification. इसी प्रकार मृदा संस्तर किसे कहते हैं या मृदा परिच्छेदिका किसे कहते हैं? तो आप सभी लोग बताएंगे कि मृदा के विभिन्न स्तरों में पाया जाना ही मृदा परिच्छेदिका कहलाता है, और जिसमें सबसे ज्यादा फर्टाइल जो लेयर है उसे हम ए लेयर कहते हैं। कभी-कभी कुछ विद्वान इसको ओ लेयर भी कह देते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इतनी बातों को अच्छे से समझ गए होंगे। बाकी इसके अगले की जो प्रक्रिया है हम प्रयास करेंगे कि अगले वीडियो में आपको जरूर दिया जाए। दोस्तों ये हमारा पूरा लेक्चर रहा, कैसा आपको लगा एक बार जरूर बताने का प्रयास करिए। MMC द इंजीनियर्स में आप सभी लोग पढ़ते हैं, विश्वास करते हैं और यकीन मैं भी आपको दिलाता हूं अपने इस परिवार की तरफ से कि हम जितना भी बेहतर हो सकेगा और भी अच्छा करने का प्रयास करेंगे, एक एक करके चीजों को बताने का प्रयास करेंगे और जहां पर डायग्राम की आवश्यकता है उसको हम आपके सामने लगा भी देंगे और हो सकेगा तो सबसे पहले हम मैनुअल मैप भी बना के जिससे उसमें आप भी कुछ अच्छा सीखने का प्रयास करें। ठीक है, तो हमेशा आप लोग पढ़ते लिखते रहिए, हमेशा स्वस्थ रहिए। जय हिंद।